So hey what's up guys, welcome back to the channel everyone. I P L twenty twenty का Qualifier one मुकाबला मुंबई इंडियंस बनाम दिल्ली कैपिटल्स। दिल्ली के कप्तान श्रेयस अय्यर ने टॉस जीतकर बॉलिंग करने का फैसला किया और दोनों ही टीम्स की प्लेइंग इलेवन अभी आपकी स्क्रीन पे आ रही होगी। बात करें मुंबई इंडियंस की तरफ से ओपनिंग करने उतरे क्विंटन डिकॉक और रोहित शर्मा। पहला ओवर काफी अच्छा रहा, लगभग चौदह पंद्रह रन पहले ओवर में बन चुके थे Qualifier one के मुकाबले में। दूसरा ओवर डाला रविचंद्रन अश्विन ने और वहां पर विकेट गिरा कप्तान रोहित शर्मा का। रोहित शर्मा ने एक बॉल खेली, जीरो रन बनाए, यानी कि डक पे आउट हो गए रोहित शर्मा। और यहां पर उसके बाद फिर सूर्य कुमार यादव बैटिंग करने उतरे। क्विंटन डिकॉक और सूर्य कुमार यादव दोनों के बीच में अच्छी पार्टनरशिप हुई, लगभग वहां पर साठ रन की वो पार्टनरशिप थी। वहां पर विकेट गिरा क्विंटन डिकॉक का। क्विंटन डिकॉक ने पच्चीस बॉल में चालीस रन बनाए, रविचंद्रन अश्विन ने इनका आखिरी में विकेट लिया। इसके बाद सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन दोनों बैटिंग कर रहे थे, वहां पर विकेट गिरा सूर्य कुमार यादव का। अड़तीस बॉल में इक्यावन रन, एक अच्छी पारी वापस से सूर्य कुमार यादव खेल के गए। उसके बाद आए कायरन पोलार्ड। कायरन पोलार्ड ने दो बॉलें खेली, जीरो रन बनाए, डक पे आउट हुआ। रविचंद्रन अश्विन ने इनका भी विकेट लिया। कृणाल पंड्या आए, कृणाल पंड्या ने दस बॉलें खेली, तेरह रन बनाए। मार्कस स्टोइनिस ने आखिरी में जाके इनका विकेट लिया। लेकिन बात करें तो ईशान किशन और हार्दिक पांड्या दोनों के बीच में काफी अच्छी यहां पर पार्टनरशिप हुई। दोनों ही यहां पर बैट्समैन not out गए आखिरी तक। ईशान किशन ने तीस बॉल में पचपन रन बनाए और हार्दिक पांड्या ने मात्र चौदह बॉल में सैंतीस रन बनाए, दो सौ चौंसठ का स्ट्राइक रेट और पांच लंबे लंबे छक्के शामिल थे इस पारी में। तो हार्दिक पांड्या ने आखिरी में आके मुंबई की पारी में जान लगा दी और मुंबई इंडियंस की टीम ने बीस ओवर में एग्जैक्ट दो सौ रन बनाए थे। अब दो सौ एक का लक्ष्य का पीछा करते हुए उतरी दिल्ली कैपिटल्स की टीम। पृथ्वी शॉ और शिखर धवन आए ओपनिंग के लिए। पहला विकेट गिरा पृथ्वी शॉ का, दो बॉलों में जीरो रन यानी कि डक पे आउट हुए पृथ्वी शॉ। और सेम ओवर में ट्रेंट बोल्ट के पहले ओवर में यहां पर निपट गए अजिंक्य रहाणे। रहाणे ने तीन बॉलें खेली, इन्होंने भी जीरो रन बनाए और ट्रेंट बोल्ट ने शानदार शुरुआत कराई। दूसरा ओवर डालने आए जसप्रीत बुमराह और बूम बूम की दूसरी बॉल पे आउट हुए शिखर धवन भी। धवन ने भी दो बॉलें खेली, मात्र जीरो रन बनाए यानी कि डक पे आउट हुए। तो टॉप तीन डक पे आउट हो चुके थे। इसके बाद श्रेयस अय्यर अच्छा खेल जरूर रहे थे, आठ बॉलें खेली, बारह रन बनाए, तीन चौके मारे थे। लग रहा था कि अब कप्तानी बारी खेल जाएंगे, लेकिन श्रेयस अय्यर का भी पत्ता कट गया। जसप्रीत बुमराह ने इनका भी विकेट लिया। तो दिल्ली Qualifier one में बहुत ज्यादा मुश्किलों में थी। उसके बाद बैटिंग कर रहे थे ऋषभ पंत और मार्कस स्टोइनिस। वहां पर गिर गया ऋषभ पंत का भी विकेट। पंत ने मात्र नौ बॉलें खेली, तीन रन बनाए, कृणाल पंड्या ने इनका विकेट लिया। मार्कस स्टोइनिस और अक्षर पटेल दोनों के बीच में एक पार्टनरशिप बनी जरूर, इकहत्तर रन की वो पार्टनरशिप थी चौवालीस बॉल में, उसको तोड़ा जसप्रीत बुमराह ने। एक समय लग रहा था कि थोड़ा सा कमबैक यहां पर दिल्ली कैपिटल्स की टीम कर सकती है, लेकिन बुमराह ने ले लिया विकेट मार्कस स्टोइनिस का। मार्कस स्टोइनिस ने छियालीस बॉल में पैंसठ रन की एक लोन वॉरियर वाली पारी खेली, लेकिन वो दिल्ली कैपिटल्स की टीम को फाइनल तक नहीं पहुंचा पाए, मैच नहीं जीता पाए। अक्षर पटेल ने भी आखिरी में आके कुछ शॉट्स मारे जरूर, लेकिन यार बहुत देर हो चुकी थी।
लगभग अट्ठारह का रिक्वायर्ड रन रेट था उस टाइम और दिल्ली कैपिटल्स की टीम यहां पर रह गई पीछे। मुंबई इंडियंस की टीम फाइनल में प्रवेश कर चुकी है। देखते हैं अब फाइनल में मुंबई इंडियंस की टीम क्या अपनी पांचवी ट्रॉफी उठा पाएगी और कौन पहुंचने वाला है क्वालिफायर टू खेल के फाइनल मुकाबले में। मैं अर्चित जैन मिलूंगा आपसे अगली ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.